नमस्कार मित्रों, Desire point channel के इस नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम विद्युत धारा का तापीय प्रभाव का अध्ययन करने वाले हैं। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का अध्ययन करने के बाद कुछ महत्वपूर्ण सूत्रों पर भी चर्चा करेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ध्यान से समझिए कि विद्युत धारा का तापीय प्रभाव क्या होता है। चलिए मान लेते हैं कि ये कोई तार है, जो ये पेन है। एक छोटा सा और बहुत साधारण सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ, समझ लीजिएगा, ठीक है। तो ये जो तार है, तो इस तार में बहुत सारे परमाणु होते हैं और जब इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, यानी जब धारा का हम प्रवाह करते हैं तो इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, और इलेक्ट्रॉन गति करते हैं तो आकर के इसके परमाणुओं से टकराते हैं। सीधी सीधी बात, जैसे आप एक स्थान पर खड़े हैं, ठीक है, सामने से एक कोई व्यक्ति आके बहुत ज़ोर से आपको धक्का दे के भाग जाए तो आप में भी थोड़ी सी गति आ जाएगी। बात समझ रहे हैं? उसी तरह से मान लेते हैं ये जो वस्तु में परमाणु है ये एक स्थान पर खड़े हैं और जैसे ही हमने धारा का प्रवाह किया, इलेक्ट्रॉन जैसे ही गति करने लगा, इलेक्ट्रॉन आया इन परमाणुओं से टकराने लगा और टकराने लगा तो इसकी कुछ गतिज ऊर्जा यहाँ इन इस परमाणु को भी देने लगा, ठीक है, यानी ये परमाणु भी टकराते टकराते थोड़ी सी गति करने लगे। तो बात केवल इतनी सी है कि विद्युत धारा के प्रवाह के कारण, जब विद्युत धारा का प्रवाह होता है तो इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, तभी विद्युत धारा का प्रवाह होता है, ठीक है। तो विद्युत धारा के प्रवाह के कारण किसी चालक के ताप में वृद्धि की घटना को विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। ये बेसिक था। फिर से, विद्युत धारा के प्रवाह के कारण किसी चालक के ताप में वृद्धि की घटना को विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। जैसे आप इस्त्री देख लीजिए, हीटर देख लीजिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना, उनमें धारा प्रवाहित करते हैं तो वो हीट हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं ना। जिनसे आप कपड़ा प्रेस करते हैं वो इस्त्री भी उसी का एक उदाहरण हो सकती है, वो भी गर्म हो जाती है। अब ये वस्तुएं गर्म क्यों होती हैं, तो इसको आगे लिखा मैंने, जो आपको ये रीज़न समझाया कि जब किसी चालक में इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, ठीक है, तो ये चालक में उपस्थित परमाणुओं से बार बार टकराते हैं। भाई खड़ा है परमाणु, उससे जाएंगे टकराएंगे, फिर आगे निकल जाएंगे, बार बार टकराते हैं। इस प्रक्रिया में गतिशील इलेक्ट्रॉन, इस इलेक्ट्रॉन को आप पूरा इलेक्ट्रॉन लिखेंगे, ठीक है, मैंने ई ई ले लिख दिया है बस। इस गतिशील इस प्रक्रिया में गतिशील इलेक्ट्रॉन अपनी गतिज ऊर्जा का कुछ भाग परमाणुओं को स्थानांतरित कर देते हैं। जैसे आप खड़े हैं, आपको मैं धक्का दे के भागूंगा तो आप भी थोड़ा ना थोड़ा गति कर लेंगे, आगे पीछे कुछ ना कुछ हो जाएंगे। ऊर्जा के स्थानांतरण से चालक परमाणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, जिससे संपूर्ण चालक का ताप बढ़ जाता है, अर्थात विद्युत धारा के प्रवाह से पदार्थों में ऊष्मा उत्पन्न होती है। ये बहुत बेसिक सा टॉपिक था और आपको समझाने के लिए ये टॉपिक हमने यहाँ पर इस तरह से लिखा। तो अच्छी सी बात, आप इस बात को समझ लीजिएगा, ठीक है। अब आगे चलेंगे कि जो ऊष्मा उत्पन्न हो रही है उसका माप करना है। हेडिंग है आपकी अगली कि चालक में उत्पन्न ऊष्मा की माप। लेकिन एक बार फिर से विद्युत धारा का तापीय प्रभाव समझ लीजिए, रटना नहीं है, ध्यान से समझ लीजिए कि जब किसी चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो उसका ताप बढ़ेगा और उसके ताप के बढ़ने की घटना को ही विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी आप खूब ज़्यादा मस्ती कर रहे हो घर में, घर में मम्मी अकेले हो, आप खूब मस्ती करेंगे, टीवी चला के देखेंगे, बार बार फ़ोन यूज करेंगे, लेकिन अगर पापा आ गए तो तुरंत आप पढ़ाने बैठ जाएंगे। तो पापा से भय है ना, पापा का प्रभाव है आपके ऊपर, आप तुरंत पढ़ने बैठ जाएंगे। उसी तरह से विद्युत धारा का प्रभाव है चालक के ऊपर, वो गर्म हो जाएगा। ठीक है, तो विद्युत धारा के प्रवाह के कारण किसी चालक के ताप में वृद्धि की घटना को विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। और ये आगे की बात है कि किस कैसे किस तरह से वो चालक गर्म होता है, इसे भी आप लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं। इस बात को अपने मन में बैठा लीजिएगा। अब चालक में उत्पन्न ऊष्मा की माप कैसे करेंगे, अगली हेडिंग है, ध्यान से समझिएगा। चालक में उत्पन्न ऊष्मा की माप थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट भी है। देखिए, सबसे पहले आपने जो पढ़ा है मैंने वहीं से शुरुआत की है। चालक में उत्पन्न ऊष्मा की माप मैंने कल आपको डब्ल्यू के कई सूत्र पढ़ाए थे, यहाँ पे भी मैंने वही लिखा कि माना किसी चालक का प्रतिरोध आर ओम है, मान लेते हैं कोई भी चालक हो, यहाँ पे ये एक चालक ले लिया हमने ये, ठीक है, इसका प्रतिरोध जो है वो आर ओम है। इसके सिरों के बीच विभवांतर, यानी इसके दो सिरे हैं तो दोनों सिरों के बीच का जो विभवांतर है वो वी है। ठीक है, ये चित्र आपको नहीं बनाना, मैं समझा रहा हूँ बस, मैंने पिछला चित्र बनवाया था पिछला वीडियो लेक्चर में। यदि चालक में आई एम्पियर की धारा, कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, आई एम्पियर की धारा कितने सेकंड में, टी सेकंड में। आई एम्पियर की धारा टी सेकंड के लिए प्रवाहित की जाती है, तो चालक में व्यय विद्युत ऊर्जा यानी डब्लू, तो डब्लू बराबर होगा वी आई टी, ये टी है, ठीक है, डब्लू बराबर वी आई टी होता है। डब्लू के सारे सूत्र मैं लिखता हूँ, आप ध्यान से समझिएगा, मैं डब्लू से ही शुरू करूँगा और एच पे ख़त्म करूँगा, ठीक है। तो डब्लू बराबर वी आई टी होता है, ठीक है, और यही ऊर्जा, यही ऊर्जा, क्योंकि डब्लू ऊर्जा है ना, यही ऊर्जा ऊष्मा के रूप में उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है। यहाँ पे आप कमा कर देंगे। यही ऊर्जा, ये जो W बराबर है, W बराबर वी आई टी, यही ऊष्मा के रूप में उत्पन्न होती है, ठीक है।
हाँ, ये चीज़ आपको याद कर लेनी है कि ऊष्मा की माप कैलोरी में करते हैं, यानी ऊष्मा का मात्रक कैलोरी होता है। अब दूसरी बात ध्यान से समझिए, यहाँ पे जो सूत्र बनाने चल रहा हूँ उसे कैसे बना रहा हूँ उसे ध्यान से समझिए। भैया एक कैलोरी बराबर होता है, एक कैलोरी बराबर होता है चार दशमलव दो जूल। फिर से डब्लू विद्युत ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, कल मैंने पढ़ाया था और अभी अभी मैंने पढ़ाया कि ऊष्मा का जो मात्रक होता है वो कैलोरी होता है। ध्यान से फिर से देखिए, डब्लू यानी विद्युत ऊर्जा का मात्रक जूल होता है और ऊष्मा का मात्रक कैलोरी होता है, और एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है। फिर से आराम से, कहीं नहीं जाना, कुछ नहीं कर रहा भैया, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि मात्रक से तुलना करनी है। इसका मात्रक क्या है? जूल, तो वो, और ऊष्मा का मात्रक क्या है? इस डब्लू का विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या है? जूल है। ऊष्मा का मात्रक क्या है? कैलोरी। और विद्युत ऊर्जा और ऊष्मा के मात्रक से यानी तुलना की जाए यहाँ पर तो एक कैलोरी बराबर होता है चार दशमलव दो जूल, यानी कैलोरी ज़्यादा होता है और जूल कम होता है, ठीक है। और अगर यहीं पर हम ऐसे कहें कि एक जूल बराबर कितना होगा, फिर एक जूल बराबर कितना होगा? जब एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है तो एक जूल बराबर कितना होगा? ध्यान से समझिए बात को। जैसे पापा एक सेब लाते हैं आपके, आपके पिताजी एक सेब लाते हैं, ठीक है। एक सेब को वो तीन भाई बहनों में बांट देते हैं, आप तीन भाई बहन हैं, ठीक है। तो एक सेब तीन भाई बहन, भाई बहन ज़्यादा है और सेब कम है। अब इस एक सेब को तीन भाई बहन में बांटना है तो क्या करेंगे, हम कहेंगे कि भाई जब तीन है तो एक के हिस्से में एक, प्रत्येक भाई बहन के हिस्से में, प्रत्येक भाई बहन के हिस्से में कितना सेब आएगा? तो आप कहेंगे इस सेब को काट दीजिए, यानी एक बटा तीन कर दीजिए ना। फिर से पापा आपके एक सेब लाते हैं और आप तीन भाई बहन हैं। अब तीन भाई बहन में प्रत्येक भाई को सेब का कितना हिस्सा मिलेगा? तो आप कहेंगे सर ऐसा करिए सेब को काट दीजिए, हम तीनों लोग बराबर बांट लेंगे। तो एक भाई बहन यानी प्रत्येक भाई बहन के हिस्से में कितना सेब आएगा, इस तीन से एक में भाग दे देंगे। उसी तरह से एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है। यहाँ पे देखिए बाईं तरफ वाला एक था, दाईं तरफ वाला तीन था। यहाँ पे भी बाईं तरफ वाला एक है, दाईं तरफ वाला चार दशमलव दो है। बाईं तरफ वाला कम है, दाईं तरफ वाला ज़्यादा है। तो एक जूल बराबर क्या होगा, यहाँ पे जैसे एक बटे तीन हो गया था उसी तरह से यहाँ पे एक बटे चार दशमलव दो हो जाएगा, यानी एक बटे चार दशमलव दो, और ये हो जाएगा कैलोरी।
ठीक है, I think ये बहुत आसान सी बात थी। ठीक है, तो एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है और एक जूल बराबर एक बटे चार दशमलव दो कैलोरी होती है। और एक बात, जब एक जूल बराबर ये एक जूल बराबर एक बटे चार दशमलव दो कैलोरी है तो डब्लू जूल बराबर कितनी कैलोरी होगी? डब्लू जूल बराबर कितनी कैलोरी होगी भाई? डब्लू जूल बराबर, जब यहाँ पे एक था तो एक था, अब डब्लू है तो हम डब्लू कर देंगे, डब्लू बटे चार दशमलव दो कैलोरी। अगर ना समझ में आए तो याद कर लीजिएगा, ठीक है, मैंने प्रयास तो पूरा किया है, लेकिन ना समझ में आए तो याद कर लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस आपको पता होना चाहिए कि एक कैलोरी में चार दशमलव दो जूल होते हैं और एक जूल में एक बटे चार दशमलव दो कैलोरी होती है। ये आपको याद होना चाहिए, याद कर लीजिएगा। अब डब्लू जूल बराबर कितना? एक जूल बराबर एक बटे चार दशमलव दो कैलोरी, तो डब्लू जूल बराबर डब्लू बटे चार दशमलव दो कैलोरी। ठीक है, अब ध्यान से समझिए इसके आगे, चूंकि चालक में चालक में टी सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा, अब सूत्र सिद्ध कर रहे हैं कि चालक में टी सेकंड में कितनी ऊष्मा उत्पन्न होगी, तो इसका सूत्र होता है H बराबर W अपान चार दशमलव दो कैलोरी। अब सीधा सीधा सूत्र सिद्ध करेंगे, ध्यान से समझिएगा। W के आपने कल कितने सूत्र निकाले थे? आपने W के कल कितने सूत्र निकाले थे, इसको सीधा लिख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये रफ कार्य है, आपको ये कहीं नहीं लिखना, ये हमारा रफ कार्य है थोड़ा सा। ठीक है, W के कितने सूत्र आपने निकाले थे? एक W बराबर आपने निकाला था वी आई टी, और एक W बराबर निकाला था आपने आई स्क्वायर आर टी, और एक W बराबर आपने निकाला था V square T upon R. तो बस अब W के स्थान पे बार बार एक एक मान रखते चले जाइए, आपका सूत्र बनता चला जाएगा। सूत्र होता है H बराबर W अपान चार दशमलव दो कैलोरी। ठीक है, अब अगर इसी चीज़ को विभवांतर व धारा के पदों में करना हो तो तो विभवांतर व धारा के पदों में जब सूत्र यही निकालेंगे तो H बराबर हो जाएगा, W के स्थान पे विभवांतर चाहिए, विभवांतर है V और धारा चाहिए, धारा है I, यानी W के स्थान पे सूत्र रखेंगे V I T अपान चार दशमलव दो कैलोरी। ठीक है, ये दूसरा सूत्र बन गया। ये सूत्र बनते चले जाएंगे, जिस तरह से न्यूमेरिकल में प्रश्न पूछेगा आप उस तरह से हल करेंगे। ठीक है, अगला विभवांतर व धारा के पदों में हो गया, तो धारा और प्रतिरोध के पदों में भी है, ये आई स्क्वायर आर टी है ना, तो धारा और प्रतिरोध के पदों में धारा व प्रतिरोध के पदों में क्या हो जाएगा, इसी W के स्थान पे हम क्या लिखेंगे, H बराबर, अभी W W के स्थान पे हम लिखेंगे धारा व प्रतिरोध के पदों में चाहिए तो धारा ये दिख रही है और प्रतिरोध ये दिख रहा है, और किसी में धारा प्रतिरोध साथ में है, किसी में नहीं है ना, इसी दोनों में है। तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी अपान चार दशमलव दो कैलोरी। अच्छा, अब कौन सा बच रहा है, विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में। टी को नहीं देखना है, टी से कोई मतलब नहीं, विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में। धारा और प्रतिरोध के पदों में हो गया, विभवांतर और धारा के पदों में हो गया, प्रतिरोध और धारा के पदों में हो गया। अब विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में, तो इसको भी देख लेते हैं। तो भैया विभवांतर व प्रतिरोध के पदों में सूत्र होता है H बराबर W अपान चार दशमलव दो। W के स्थान पे क्या रखें, विभवांतर व प्रतिरोध के पदों के लिए हमें विभवांतर इसमें दिख रहा है और प्रतिरोध इसमें दिख रहा है, यानी V square T upon R रखना है W के स्थान पे। तो ये हो जाएगा H बराबर W स्थान पे रखेंगे V square T अपान चार दशमलव दो आर, क्योंकि आर नीचे है, ये देख रहे हैं आप। तो we square T अपान चार दशमलव दो आर और ये हो जाएगा कैलोरी। ठीक है, न्यूमेरिकल करते वक्त आप इसे समझेंगे, अगर अभी नहीं समझ पाया है तो देख लीजिएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमने इन चीज़ों को समझ लिया, नोट्स बना लीजिएगा। अब फिर से मैं एक बार बता देता हूँ कि W बराबर वी I T होता है और यही ऊर्जा ऊष्मा के रूप में उत्पन्न होती है। ऊष्मा की माप कैलोरी में करते हैं। एक कैलोरी बराबर चार दशमलव दो जूल होता है, तो एक जूल बराबर होता है एक बटे चार दशमलव दो कैलोरी। तो W joule बराबर हो जाएगा W बटे चार दशमलव दो कैलोरी। चालक में टी सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा जो होगी उसका सूत्र होगा H बराबर W अपान चार दशमलव दो कैलोरी। विभवांतर और धारा के पदों में अगर ऊष्मा को समझा जाए तो वी I T अपान चार दशमलव दो कैलोरी। धारा व प्रतिरोध के पदों में तो H बराबर I square R T अपान चार दशमलव दो। विभवांतर व प्रतिरोध के पदों में we square T अपान चार दशमलव दो बटे आर कैलोरी. इस तरह से आप इसे समझ सकते हैं। आगे अगले वीडियो लेक्चर में हम विद्युत धारा के तापीय प्रभाव के कुछ व्यवहारिक अनुप्रयोग देखेंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।